Welcome back everyone, welcome to civil service study. देखिए, सबसे पहले सभी को हैप्पी न्यू ईयर। नया साल आपके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ और सफलता लेकर आए। जिस भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो उसमें सेलेक्ट हो जाओ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 61 टेस्ट कंप्लीट हो गए थे, उसकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यह है टेस्ट नंबर 62। तीन सेकंड का टाइम मिलेगा एक प्रश्न को पढ़ने के बाद। अपना भी सोचिएगा कि आंसर क्या हो सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो प्रश्न क्रमांक संख्या एक पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है इनमें से। आईपीसी की धारा 377 के तहत अंग्रेजी शासन के दौरान 1861 में समलैंगिकता को अपराध घोषित किया गया था तब, ठीक है। हाल ही में केशव सूरी फाउंडेशन द्वारा कार्यस्थलों पर एलजीबीटी और उससे संबंधित समुदाय के लोगों के साथ भेदभाव का अंत करने के लिए भारत का पहला कार्यस्थल समानता सूचकांक जारी किया गया है क्या, बताइए। देखिए करेक्ट है बिल्कुल, दूसरा वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, पहला वाला भी स्टेटमेंट सी है इसका आंसर। तो आईपीसी की धारा 377 के तहत, 377 के तहत अंग्रेजी शासन के दौरान वर्ष 1861 में समलैंगिकता को अपराध घोषित अपराध घोषित किया गया था। इसे अप्राकृतिक अपराध करार दिया गया और कहा गया कि जो भी अपनी मर्जी से किसी पुरुष, महिला या जानवर से प्रकृति के नियम के खिलाफ जाकर शारीरिक संबंध बनाएगा उसे आजीवन कारावास की सज़ा दी जाएगी। ठीक है, उस समय ये कानून लागू हुआ था। अब देखिए, हाल ही में केशव सूरी फाउंडेशन द्वारा भारत का पहला कार्यस्थल समानता सूचकांक जारी किया गया है। भारत में यह सूचकांक धारा 377 के निरस्त होने के दो साल के बाद जो है वो लॉन्च हुआ है। देखिए, कार्यस्थलों में एलजीबीटी और उससे संबंधित समुदाय के लोगों के साथ भेदभाव का अंत करने के लिए भारत में एक समता सूचकांक की शुरुआत की गई है। सूचकांक के पहले साल में समता की तरफ कदम बढ़ाने वाली बावन कंपनियों को जो है वो पुरस्कृत किया गया है। तो यदि कोई इस तरह का स्टेटमेंट बनता है तो उसको याद रखिएगा, या सीधा सीधा पूछ लिया जाए तो एक ये सन है 1861 में अंग्रेजों ने जो है समलैंगिकता को अपराध घोषित किया था, या आईपीसी की धारा के तहत 377 के तहत। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। मानव विकास सूचकांक को प्रतिवर्ष संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जारी किया जाता है, यूएनडीपी के द्वारा। इस सूचकांक में विभिन्न देशों की स्थिति किन प्रमुख बुनियादी आयामों पर जो है आकलित की जाती है। देखिए, लाइफ एक्सपेक्टेंसी तो है इसमें, जीवन प्रत्याशा है, ज्ञान तक पहुंच भी है, प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय भी है इसमें, उपभोग करने की क्षमता नहीं है इसमें। तो वन टू थ्री होगा, फोर नहीं होगा, फोर को एलिमिनेट कर दीजिए तो बी आंसर हो जाएगा इसका।
तो जैसा कि आपको पता होगा कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने अपनी सालाना मानव विकास सूचकांक जो है, मतलब ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स रिपोर्ट जो है वो जारी की है। और रिपोर्ट कहती है कि एक सौ नवासी देशों में भारत को एक सौ इकतीसवां स्थान मिला है, दो स्थान वो फिसल गया है। पिछले वर्ष जो है 2019 में भारत एक सौ उनतीसवें स्थान पर था और प्रथम स्थान पर कौन है? नॉर्वे है। ठीक है, तो प्रश्न किसी भी तरह से पूछा जा सकता है, पहला पूछा जा सकता है वर्तमान स्थिति क्या है, पिछले वर्ष कितनी थी, स्टेटमेंट बनाकर पूछा जा सकता है कि घटी है या बढ़ी है। ठीक है, और इस तरह से भी पूछा जा सकता है और ये भी पूछा जा सकता है कि कितने देश शामिल थे। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, भारत में मादक पदार्थों के संदर्भ में नारकोटिक ड्रग एवं साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस अधिनियम उन्नीस सौ पचासी बनाया गया था। वर्तमान में भारत सहित अमेरिका और अधिकांश यूरोपीय राष्ट्रों ने भांग को भांग को सबसे हानिकारक ड्रग्स की सूची से हटाने के पक्ष में मतदान किया है। वहीं चीन जो है, पाकिस्तान है और रूस द्वारा इस प्रस्ताव के विरोध में मतदान किया गया है। मतलब जो भांग है उसको सबसे खतरनाक ड्रग की सूची से नहीं हटाया जाए। ठीक है, और भारत कह कह रहा है कि इसको हटा दिया जाए, खतरनाक ड्रग नहीं है। यूरोपीय राष्ट्र भी कह रहे हैं इसको हटा दिया जाए। कहाँ कह रहे हैं? संयुक्त संयुक्त राष्ट्र में। तो करेक्ट है फिलहाल दोनों के दोनों स्टेटमेंट, पहला वाला भी करेक्ट है, सी है इसका आंसर। तो क्यों पूछा गया ये प्रश्न? देखिए, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मादक औषध आयोग द्वारा जो है एकमात्र मादक औषध सम्मेलन 1961 की अनुसूची चार से भांग और भांग की राल को हटाने हटाए जाने हेतु मतदान कराया गया और इस ऐतिहासिक मतदान के बाद भांग को खतरनाक ड्रग की सूची से हटा दिया गया है। और इस सिलसिले में हुई वोटिंग में 27 से ज़्यादा देशों ने इसके पक्ष में वोट दिया है। यानी जो स्टेटमेंट है, ये जो भारत कह रहा है तो भारत के पक्ष में, अमेरिका के पक्ष में और यूरोपियन राष्ट्रों के पक्ष में चला गया है। ठीक है, चीन, पाकिस्तान और रूस ये विपक्ष में ही रह गए। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। कभी कभी समाचारों में रहने वाला भाषण चार द्वीप कहाँ स्थित है? ये कहाँ स्थित है? रोहिंग्या शरणार्थियों से रिलेटेड है जो भी न्यूज़ थी उससे संबंधित है, तो बांग्लादेश में है ये बी। तो देखिए, हाल ही में बांग्लादेश ने 1600 से अधिक रोहिंग्या शरणार्थियों के पहले समूह को एक सुदूर द्वीप पर भेजा है। ठीक है, जिस द्वीप पर रोहिंग्या शरणार्थियों को भेजा गया है उसका नाम है भाषण चार द्वीप। इस द्वीप को 20 साल पहले समुद्र में खोजा गया था और यहाँ अक्सर बाढ़ आती थी। बात करें भाषण चार द्वीप की तो दक्षिण पूर्वी बांग्लादेश के हतिया द्वीप से 30 किलोमीटर पूरब में स्थित है। ये एक निर्जन द्वीप है और इस द्वीप का निर्माण लगभग दो दशक पूर्व मेघना नदी के मुहाने पर हुआ था।
क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? पहला स्टेटमेंट है, द्रविड़ शैली के मंदिर कृष्णा नदी से लेकर कन्याकुमारी तक पाए जाते हैं क्या? इस शैली का जो शुरुआत है वो आठवीं शताब्दी में हुई थी क्या? किस शैली की? द्रविड़ शैली की। द्रविड़ शैली को जन्म चोलों ने दिया था। मूर्तिकला और चित्रकला का संगम द्रविड़ शैली के साथ चोल काल के दौरान हो गया था। एक पक्का गलत है इसमें, क्योंकि इस तरह का कोई स्टेटमेंट नहीं है कि इनमें से कोई नहीं। देखिए, द्रविड़ शैली के मंदिर कृष्णा नदी से लेकर कन्याकुमारी तक पाए जाते हैं। करेक्ट स्टेटमेंट द्रविड़ शैली की शुरुआत आठवीं शताब्दी में हुई थी। करेक्ट स्टेटमेंट मूर्तिकला और चित्रकला का जो संगम है वो द्रविड़ शैली के साथ चोल काल के दौरान हो गया था, ये भी सही है। द्रविड़ शैली को जन्म पल्लवों ने दिया था, चोलों ने नहीं दिया था। तो द्रविड़ शैली के मंदिर कृष्णा नदी से लेकर फैले हैं कन्याकुमारी तक, मतलब पाए जाते हैं। इस शैली की जो शुरुआत है वो आठवीं शताब्दी में हुई थी और सुदूर दक्षिण भारत में लगभग अठारहवीं शताब्दी तक बनी रही। देखिए, इस शैली में जो निर्मित मंदिर हैं वह बहुमंजिला होते हैं और द्रविड़ शैली को जन्म जो है वो पल्लवों ने दिया था, चोलों ने नहीं। लेकिन इस शैली ने जो ऊंचाइयाँ हासिल की थी वो चोल काल में हासिल की थी। तो अलग अलग बातें हैं, जन्म देने वाला कोई और और पराकाष्ठा पर यह पहुंची या ऊंचाई इसने हासिल की किसमें? चोलों के शासनकाल में। मूर्तिकला और चित्रकला का संगम जो है द्रविड़ शैली के साथ चोल काल के दौरान आरंभ हो गया था। चलिए अगले प्रश्न पर देखते हैं। तो प्रश्न क्रमांक संख्या छः पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए इनमें से कौन सा करेक्ट है। विद्युत मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय हरित राजमार्ग मिशन की शुरुआत की गई है क्या? इस परियोजना का उद्देश्य बिजली के सुरक्षित ट्रांसमिशन के लिए राष्ट्रीय राजमार्गों पर एक गलियारा स्थापित करना है क्या? बताइए। तो दोनों के दोनों तो गलत हैं ये। देखिए, मतलब डी है इसका आंसर, ये भी गलत है, ये भी गलत है, उपरोक्त में से कोई भी सही नहीं है। तो देखिए, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने सितंबर 2015 में हरित राजमार्ग नीति की घोषणा कर घोषणा का अनुसरण करते हुए राष्ट्रीय हरित राजमार्ग मिशन की शुरुआत की थी। तो कौन सा मंत्रालय? सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, इसलिए गलत है पहला स्टेटमेंट। इस परियोजना का उद्देश्य है चयनित राज्यों में सुरक्षित और हरित राष्ट्रीय राजमार्ग गलियारों का प्रदर्शन करना और हरित एवं सुरक्षा प्रौद्योगिकियों के क्षेत्र में सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय की क्षमता का विस्तार करना। ठीक है, तो पहला भी इनकरेक्ट है, दूसरा भी इनकरेक्ट है। संसदीय स्थायी समिति से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर। संसदीय स्थायी समितियों के सदस्यों को लोकसभा से ही नामित किया जाता है, लोकसभा से ही। कोई भी केंद्रीय मंत्री किसी भी स्थायी समिति के सदस्य के रूप में नामित होने के लिए योग्य नहीं होता। क्या ये बात सत्य है?
बिल्कुल सत्य है और पहला वाला गलत है। ऐसा नहीं है कि लोकसभा से ही राज्यसभा से भी नामित किए जाते हैं, दोनों तो सही हो नहीं सकते। फिर सेकंड वाला करेक्ट है, फर्स्ट इनकरेक्ट है, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया इसका आंसर। देखिए बी हो गया ना, ये क्या प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई, टी नहीं, इसका आंसर होना चाहिए बी। तो देखिए आमतौर पर संसदीय समितियां जो हैं वो दो प्रकार की होती हैं, स्थायी समिति और अस्थायी समिति। अस्थायी समिति को तदर्थ समितियां भी कहते हैं। ये समितियां जो हैं वो अनवरत प्रकृति की होती हैं, अर्थात इनका कार्य सामान्यतः जो है निरंतर चलता रहता है। प्रत्येक समिति में अधिकतम इकतीस सदस्य होते हैं, जिनमें से इक्कीस सदस्यों का मनोनयन लोकसभा के स्पीकर द्वारा और दस सदस्यों का मनोनयन राज्यसभा के सभापति द्वारा किया जाता है। इसलिए गलत हो गया पहला स्टेटमेंट, ठीक है। कोई मंत्री किसी भी स्थायी समिति के सदस्य के रूप में नामित होने के योग्य नहीं होता। यदि कोई संसद सदस्य किसी स्थायी समिति में नामांकन के बाद एक मंत्री के तौर पर नियुक्त किया जाता है तो वह उस संसदीय समिति का सदस्य नहीं रह जाता, ठीक है। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है, ज्वालामुखी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? ज्वालामुखी का संबंध प्रकृति के अंतर्जात बल से उत्पन्न होने वाले आकस्मिक संचलन से है। किलाऊ किलाउआ ज्वालामुखी हवाई ज्वालामुखी राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। जो बैरन द्वीप है वो भारत का एकमात्र एक्टिव वोल्केनो है, मतलब सक्रिय ज्वालामुखी है। यूपीएससी का फेवरेट है, पिछले सात वर्षों में दो बार पूछा है बैरन से प्रश्न। बिल्कुल ये सक्रिय है। सोलह में इसमें विस्फोट हुआ था तो सोलह में पूछा यूपीएससी ने। बैरन द्वीप भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है, करेक्ट है ये वाला स्टेटमेंट। किलाउआ ज्वालामुखी हवाई ज्वालामुखी राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है, ये भी सही है। और ज्वालामुखी का संबंध पृथ्वी के अंतर्जात बल से उत्पन्न होने वाले आकस्मिक संचलन से है, ये भी सही है। तीनों के तीनों करेक्ट हो गए, इसका आंसर हो जाएगा one two three, option number D. तो ज्वालामुखी का संबंध पृथ्वी के अंतर्जात बल से उत्पन्न होने वाले आकस्मिक संचलन से है, इसलिए करेक्ट है पहला। इसके अंतर्गत पृथ्वी के पृथ्वी के आंतरिक परतों में जो है पेरियोटाइड पेरियोटाइट पेरिडोटाइट पेरिडोटाइट के गलन से मैग्मा की उत्पत्ति जो है वो होती है। और जब यही मैग्मा पृथ्वी की आंतरिक परतों को तोड़ते हुए सतह पर आता है तो इसको लावा कहा जाता है, ठीक है। इस क्रिया के अंतर्गत लावा के अतिरिक्त गैस, राख व तरल पदार्थ भी जो है पृथ्वी की सतह पर आते हैं इसी के साथ। तो ये सब निकले कहाँ से? भूमि के अंदर से, ठीक है। और भूमि के अंदर जब तक ये रहा तो मैग्मा ये कहा जाता है, जब बाहर आ जाता है इसको तो इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं लावा। अब देखिए अंडमान द्वीप समूह में स्थित है बैरन द्वीप, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है।
देखिए, किलाउआ जो है, जिसे माउंट किलाउआ भी कहा जाता है, संयुक्त राज्य अमेरिका के हवाई द्वीप के दक्षिण पूर्वी भाग पर हवाई ज्वालामुखी राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। किलाउआ के पश्चिम और उत्तरी ढलान इसके पास के ज्वालामुखी मोना लोआ के साथ विलय होते हैं। तो दूसरा भी करेक्ट है और तीसरा भी करेक्ट हो गया वैरन के कारण, और ये पहला भी करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा परियोजना किस राज्य की ऊर्जा आवश्यकताओं को पूरा नहीं करती? प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा परियोजना इनमें से किस राज्य की ऊर्जा आवश्यकताओं को पूरा नहीं करती? उत्तर प्रदेश की करती है, बिहार की करती है कि नहीं करती? करती है। झारखंड की करती है कि नहीं करती? करती है। उत्तराखंड की नहीं करती। तो प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा परियोजना उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल की ऊर्जा आवश्यकताओं को पूरा करने का प्रयास करती है। इसके तहत उत्तराखंड शामिल नहीं है। और एक चीज़ और है, उत्तर पूर्व क्षेत्र गैस ग्रिड है, उसको भी याद रखना, वो सेवन सिस्टर है, प्लस उसके साथ सिक्किम भी है, यानी असम हो गया, मिजोरम हो गया, मणिपुर है उसमें, अरुणाचल प्रदेश है, त्रिपुरा है, नागालैंड है और मेघालय है और सिक्किम भी है, यानी टोटल आठ। उत्तर पूर्व गैस ग्रिड नॉर्थ ईस्ट के आठ प्लस सिक्किम और प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा परियोजना यूपी, बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। छत्तीसगढ़ नहीं है इसमें, हिमाचल नहीं है, उत्तराखंड नहीं है, याद रखना। अंतिम प्रश्न की तरफ अग्रसर होते हैं होते हैं। हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका ने यानी यूएसए ने किन देशों के प्रधानमंत्रियों को लीजन ऑफ मेरिट से सम्मानित किया है? सम्मान है इनका एक एक बड़ा सैन्य सम्मान है यूएसए का। तो इसमें भारत के प्रधानमंत्री को और जापान के प्रधानमंत्री को और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री को दिया गया है लीजन ऑफ मेरिट। तो देखिए, हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए ने भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्रियों को लीजन ऑफ मेरिट से सम्मानित किया है। यह जो पुरस्कार है वो अमेरिका के सशस्त्र बलों के सदस्यों और विदेशी यानी गैर यूएसए सशस्त्र बलों के सदस्यों के साथ कभी-कभी राज्य या सरकार के प्रमुखों को भी प्रदान किया जाता है। यह जो पुरस्कार है वो विदेशियों को निम्नलिखित चार श्रेणियों में प्रदान किया जाता है। मुख्य कमांडर, कमांडर हो, अधिकारी हो या सेनापति हो। ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया, भारत और जापान के प्रधानमंत्रियों को दिया गया है अमेरिका का लीजन ऑफ मेरिट सम्मान। यही पूछा जा सकता है कि सम्मान किसका है, तो यूएसए का है ये। तो साल की शुरुआत का ये फर्स्ट टेस्ट था UPSC Civil Services Prelims 2021 यानी इसी वर्ष के लिए। ठीक है, धन्यवाद, इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा।